Welcome, good evening दोस्तों। इस वीडियो में हम बात करेंगे मेजर लीग baseball के बारे में जो मैच होने वाला है DET vs CLE के दरमियान। इस वीडियो में दोस्तों हम आपके साथ की प्लेयर्स की news, player status, top grand league teams, top class captain vice captain options और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों इस मैच के फाइनल टीम्स आपको बिल्कुल टेलीग्राम पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम दोनों टीम्स की recent performance, head to head records पर एक नज़र डालेंगे। दोस्तों अगर हम बात करेंगे DET की, तो ये आपको पॉइंट टेबल में इलेवंथ पोजीशन पर देखने को मिलेगी, यानी ग्यारहवें नंबर पर। वही CLE की अगर हम बात करेंगे, ये पॉइंट टेबल में आपको नंबर वन पर देखने को मिल जाएगी। दोनों टीम्स के लास्ट फाइव मैच की अगर हम बात करेंगे, लास्ट फाइव मैच में DET ने दोस्तों दो मैच, वही CLE ने तीन मैच जीते हैं। और अगर हम दोस्तों बात करेंगे हेड टू हेड की, तो हेड टू हेड में पाँच जो लास्ट के पाँच मैच है उसमें से दोस्तों CLE ने तीन मैच और इसने दो मैच जीते हैं। तो यहाँ पर साफ साफ आपको दिख रहा होगा कि CLE की टीम दोस्तों आपको सुपर स्ट्रॉन्ग टीम देखने को मिल रही है। अगर आप head to head small league खेलना चाहते हो तो इस टीम के जो प्लेयर्स हैं उन पर आपको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। प्यारे दोस्तों शुरुआत करेंगे हम कैचर सेक्शन से। यहाँ पर दो ऑप्शन है, दोनों में मैं आपको बता दूं कि पहला वाला जो ऑप्शन है दोस्तों ये बिल्कुल ठीक रहेगा अगर आप small league head to head खेलना चाहते हो, और ग्रैंड लीग के लिए भी ठीक रहेगा। लेकिन अगर आप सिर्फ ग्रैंड लीग ट्राई कर रहे हो तो एक टीम में इसको ट्राई कर लेना, एक टीम में इसको ट्राई कर लेना। इसका इसने ज़्यादा मैच नहीं खेले हैं। और रिसेंट मैच की बात करेंगे, कोई दोस्तों इसने होम रन स्कोर नहीं किया है, स्टोलन बेस स्कोर नहीं किया है, सिंगल रन डबल रन आपको आसानी से स्कोर करके दे सकता है। वही जे रोग्रीज की बात करते हैं दोस्तों, इसने होम रन भी स्कोर किया है, बेहतरीन ऑप्शन है, इसके साथ जा सकते हो। मिनिमम दोस्तों आपको दस पॉइंट स्कोर करके दे ही सकता है। कैचर सेक्शन की बात करते हैं, दोनों प्लेयर दोस्तों बिल्कुल नए, इन्होंने ज़्यादा मैच नहीं खेले हैं और ये दोनों जो है दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए ठीक रहेंगे। और मैं आपको हमेशा अपने वीडियोस में बताता हूँ कि पिचर्स जो है होते हैं दोस्तों यही होते हैं बैकबोन जीतने के लिए। अगर आपको आगे पहुँचना है, रैंक में आगे आना है, तो यही आपके प्लेयर टीम में अगर सही प्लेयर है तो आप आगे जा सकते हो। दोनों ही दोस्तों बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग के लिए ठीक ठाक ऑप्शन रहने। भले ही दोस्तों अगर आप कैचर सेक्शन में इनको एज ए नॉर्मल प्लेयर लोगे कोई बात नहीं, लेकिन इनमें से दोस्तों आप ज़रूर ट्राई कर लेना as a captain vice captain, ठीक है। भले आप कैचर सेक्शन में किसी को कैप्टन मत बनाओ, लेकिन यहाँ पर दोनों को बिल्कुल ट्राई कर लेना as a captain as a vice captain. यहाँ पर दोस्तों आपको जे रेमरीज देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। और लास्ट कुछ मैच की अगर हम बात करेंगे, चार पाँच मैच की, तो चार होम रन भी दोस्तों इसने स्कोर किए हैं, single run double run triple run भी आपको स्कोर करके दे सकता है, stolen base run batted in run scored, बेहतरीन ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए दोस्तों, आप इसके जा इसके लिए साथ जा सकते हो। वही दोस्तों DET की तरफ से दोस्तों यहाँ पर सी की आपको देखने को मिल जाएंगे। अभी तक लास्ट के कुछ मैच की बात करेंगे, तीन होम रन दोस्तों इसने स्कोर किए, single run double run score किया है। ये भी दोस्तों वाइस कैप्टनसी के लिए तकरीबन ठीक रहेगा। अगर आप आ, इनकी इनके टीम की तरफ से कैप्टन ढूंढ रहे हो तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। जे नाइलर भी दोस्तों बेहतरीन ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, इसने भी लास्ट कुछ मैच की बात करेंगे तीन होम रन स्कोर किए हैं। बाकी तरीके से भी दोस्तों आपको पॉइंट करके स्कोर करके देंगे। अब दोस्तों बात करते हैं जो बाकी अच्छे ऑप्शंस हैं जो कि तकरीबन आपको लेने ही चाहिए अपने टीम में और सस्ते में भी मिलेंगे। हालांकि अगर पहला वाला ऑप्शन एम विरलिंग की बात करते हैं, एवरेज इसका ten plus dream eleven points इसका स्कोर है, आप इसके साथ जा सकते हो। इसका सेम जैसा प्लेयर यहाँ पर ए जेमिनीज आपको देखने को मिल जाएंगे, ये भी दोस्तों आपको तकरीबन टेन प्लस पॉइंट स्कोर करके देगा। जे उर्शिला, और यहाँ पर ये जो जितने भी प्लेयर्स हैं आप इनके साथ जा सकते हो। इनका मतलब वो, वो जो है कंटिन्यूस परफॉर्मेंस नहीं है, इनकी कंसिस्टेंसी नहीं है अच्छी, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों आउटफील्डर सेक्शन की, तो यहाँ पर आपको एल थॉमस देखने को मिल जाएंगे। लास्ट कुछ मैच की बात करते हैं, तीन होम रन इसने स्कोर किए हैं, सिंगल रन डबल रन आपको स्कोर करके देगा, इसके साथ आप जा सकते हो। और यहाँ पर तो सबसे बेहतरीन प्लेयर जो है वो है टी फ्रीमैन, जो कि कैप्टनसी के लिए बिल्कुल दोस्तों बेहतरीन ऑप्शन रहने वाले हैं। पिछले दो सालों की अगर हम बात करेंगे तो ये बहुत ही बेहतरीन है, single run, double run, triple run, home run, run bat in, run score, हर तरीके से दोस्तों आपको स्कोर करके दे सकता है। ये सबसे अमेजिंग प्लेयर है, इसको आप बिल्कुल ट्राई कीजिएगा। सिर्फ दस परसेंट लोगों ने इसको पिकअप किया है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे अगर देखा जाए तो ये सारे नाइन एल प्लेयर्स हैं, यहाँ पर आप डब्ल्यू प्रीज को ट्राई कर सकते हो as a vice captain. J Malley दोस्तों बिल्कुल ठीक रहेगा। बाकी यहाँ पर कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं है जिसको आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। फिर से मैं मैं दोहराना चाहूँगा, यहाँ से टी फ्रीमैन सबसे ज़्यादा बेहतरीन है, डब्ल्यू प्रीज के साथ आप जा सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों इनफील्डर सेक्शन की। यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको बता दिया जे रेमरीज, के सी केथ और जे नाइलर। बाकी आप किसी भी प्लेयर को दोस्तों अपने हिसाब से ट्राई कर सकते हो। पिचर में दोनों प्लेयर्स को लेना वही दोस्तों अगर हम कैचर सेक्शन की बात करें यहाँ पर कैप्टनसी के लिए हालांकि कोई ठीक नहीं है, लेकिन आप चाहो तो वाइस कैप्टन ले सकते हो पहले वाले ऑप्शन को, और हाईली रिस्की ग्रैंड लीग टीम में इसको भी ट्राई कर सकते हो। अब आपको मिलेंगे दो ग्रैंड लीग टीम्स हमारी telegram channel पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फिलहाल यहाँ से दीजिए इजाज़त, bye bye and best of luck.